बन्टे नए भवन के अंदर हम सब लोगों ने परवेश किया है और उसमें सबसे पहले जो बिल आया है वो महिला आरक्षन पर आया है इस बात के लिए मैं पुरे हिंदुस्तान की महिलाओं को बहुत बहुत बधाई देना चाहती हूँ और मान्य परधान मंत्री जी को तही दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ आदरनिय सबापती महोदे ये एक एतिहासिक बिल है और भारत की महिलाएं आश्वस्त थी कि ये काम अगर कोई कर सकता है तो आदरनिय परधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी जी कर सकते है क्योंकि बीते काल खंड में भारतिय जन्ता पार्टी ने जितने भी संकल्प किये है उन सब को सिद्ध करने का काम अगर किसी ने किया है तो हमारे आदरनिय परधान मंत्री श्री नरेंदर मोदी जी ने किया है हमारी भाजपा की सरकार ने किया है संकल्प से सिध्धी की और मैं कहना चाती हूँ सबापती महोदे कि ये अमरित काल की बेला है इस अमरित काल में हम जिस तरह से शने शने विक्सित भारत की तरफ बढ़ते जा रहे है उसी की एक बानगी है कि ये जो बिल इस नई लोक सबाग के अंदर प्रस्तुत हुआ है आदरनिय सबापती महोदे सबसे पहले हमारे दूबे जी ने हमारी पार्टी की तरफ से इसमें अपने विचार रखे और उन्होंने बताया कि उनके माता जी एमस में एड्मिट है तो मैं भी ये कहना चाहती हूँ कि हम जिस उम्र में है मेरी माता जी भी हॉस्पिटल में एड्मिट है और वहां से मुझे लगता है कि वो अपनी बेटी को बोलते हुए जरूर देख रही होंगी उन्होंने नो महिने तक मुझे अपनी कोक के अंदर रखा और हर मा अपने बच्चे को कोक में रखती है एक मा जो है उसका फ्लेश और ब्लड वो लड़के को भी उतना ही मिलता है जितना लड़की को मिलता है तो इसलिए मा प्रकृति ने कोई भेद भाव जो है मेरे अंदर जो आतम विश्वाश पैदा किया हम लोग चार भेन भाई हैं सबापती मोदे दो बहने और दो भाई लेकिन हमें आज तक ये महसूस नहीं हुआ कि हम महिलाएं हैं या हम लड़की हैं तो किसी भी मामले में हम कमतर हो सकती है तो जो आतम विश्वाश हमारी माता जीने क्योंकि मा प्रथम गुरू होती है हमारे अंदर पैदा किया उसको हमारे आदरने परधान मंत्री जीने और हमारे संगठन ने समझा और परखा और 2014 के अंदर दुनिया की सबसे बड़ी भारतीय जनता पार्टी ने मुझे अपना अब इन अंग बनाया मैं तहे दिल से इस बाग के लिए भारतीय जनता पार्टी का धन्यवाद करना चाहती हूं सभापती महुदे सभापती महुदे नारी को देवी कितने पूजा जाता है हमारे प्राचीन उसमें आपने सुनाई होगा हम कहते हैं कि या देवी प्रपन नार्थ हरे प्रसीद प्रसीद देवी मात्र जगत तो खिलस से प्रसीद विश्वेश्वरी पाही विश्वम तो मिश्वरी देवी चराचरस से इस पूरे चराचर के अंदर जो है वो माप्रकर मंत्र से यहां पहुँच गए हैं जिसमें हम कहते हैं कि उसे हम पर तो देते हैं मगर उडने नहीं देते हमारी बेटी बुलबुल है मगर पिंजरे में रहती है हम कहां से कहां पहुँच गए सभापती मौदे मैं ये कहना चाहते हूं सभापती मौदे कि आज जो ये बिल यहां पर प्रस्तुत हुआ है आज रानी लक्षमी बाई सरोजनी नाइडू अरुना असफ अली सुमित्रा महाजन जी सुश्मा सवराज जी हमारी सुचेता के प्लानी जी जो की हर्याना से ही थी कल्पना दत्ता जी और हमारी बहुत सी फ्रीडम फाइटर्स जिन्होंने बहुत महनत की आज वो बहुत इस बात को लेकर सुकून महसूस कर रही होंगी कि आज जो है ये बिल 27 सालों के बाद लोग सभा के अंदर जो है वो आया है सभापती मौदे एक जिकर जरूर करना चाऊंगी मातंगिनी हाजरा जी का 1942 के अंदर जब क्विट इंडिया मुव्मेंट आया उन्होंने 5000 गाउवासियों को एकत्रित किया और जब अंग्रेजों ने देखा कि 5000 जो है वो भारतिये इस तरह से एकत्रित हो गए है तो उन्होंने गोलियां चलानी शुरू कर दी सभापती मौदे मातंगिनी हाजरा जो थी उनके हाथ में तिरंगा था एक एक करके तीन गोलिया उनको लगी लेकिन वो जमीन पर गिर गई उन्होंने तिरंगे को नीचे नहीं गिरने दिया ऐसी ऐसी हमारी फ्रीडम फाइटर हमारी जो महिला विरांगनाए हैं उन्होंने इस देश के लिए अपनी कुर्बानी दी है तो मैं सभापती मौदे ये कहना चाहती हूँ कि हम आज जो इस प्रीडम को लेकर आए हैं हमें हर किसी को दलों से उपर उठकर इसका समर्थन करना चाहिए जो प्लीज कंक्लूद मैं सभापती मौदे मैं अपने अपने पार्टी के तरफ से दूसरी बोलने वाली हूँ सभापती मौदे मुझे बोलने दीजे ये महिलाओं का बिल है और आप अगर महिलाओं को ऐसे रोकेंगे तो मुझे रगता है बहुत सी महिलाओं को इसमें तकलीफ होगी अप इनको प्लीज मुझे समय दीजे सभापती मौदे मैं ये कहना चाहती हूँ कि महिलाओं के बारे में सबसे ज़्यादा अगर किसे ने चिंता की तो बाबा साब भीमराव अंबेट करने की जोधी बाब फूले ने की सवीतर भाई फूले ने की बाबा साब ने कहा था कि अगर किसी ने चिंता की है तो हमारे परधान मंतरी आदर ने श्रीम नरेंदर मोदी जी ने की है 2007 के अंदर जब वो गुजरात के अंदर मुखे मंतरी थे तो उन्होंने महिलाओं को जो है वो रिजर्व गार्ड जो वहाँ पर जो गार्ड है फोरेस्ट गार्ड वहाँ पर नुक्त किया सभापती मोदी वो ऐसा शेतर था जहां पर पुरुष परधान पुरुष शेतर है लेकिन फिर भी महिलाओं को 2007 के अंदर मानिय परधान मंतरी जेने उस समय में जो है वहाँ पर नुक्ती दी थी और आज अगर हम देखें तो भारती जन्ता पार्टी के सरकार में मानिय परधान मंतरी नरेंदर मोदी जी के नेतरतों में आप यह देखिए कि हर्याना की धर्ती से वेटी बचाओ वेटी बढ़ाओ का नारा दिया गया और उस समय में 2014 के अंदर जो सेक्स रेशो 918 पूरे भारत वर्ष के अंदर आज 2022-2023 के अंदर वो 933 है और हर्यारा के अंदर जो 871 था आज वो 923 है मानिय है पती मौदे में कहना चाहते हूं कि मानिय परधान मंतरी जी की जो सोच है जो हिर्दे से जो बात कहते हैं वो सब के सब लोग किस तरह से उसको हिर्दे से मानते भी हैं इसके सासत में कहना चाहते हूं सबापती मौदे कि हमारे मंतरी मंडल में चाहे वो उसमेर रक्षावंत्राले था, वो महिलाओं के पास था, आज सबसे ज़र राजेपाल जो है, वो हमारी सरकार में है, ये ओहदे ही हैं, जो बताते हैं लफ़े बयां को खास, ये ओहदे ही हैं, जो बनाते हैं लफ़े बयां को खास, वरना कौन सुनता है यहां औरत की बात सभापती मौदे इसके साथ साथ मैं आपको कहना चाहती हूँ कि इसलिए यह जरूरी है कि औहदे मिलने चाहिए राजनीती के अंदर महिलाएं आगे आनी चाहिए नहीं तो उनकी बात कोई नहीं सुनता है सभापती मौदे मैं कहना चाहती हूँ 2004 के अंदर UPA सरकार जो common minimum program के अंदर वो सबसे पहले उन्होंने रखा था कि हम वह में resolution बिल लेकर आएंगे और 2006 मई 2008 के अंदर राज्य सभा में table किया गया और उसके बाद 9 मई 2008 को standing committee को भेज दिया गया 17 दिसंबर 2009 को standing committee standing committee ने अपनी report दी और फरवरी 2010 को union cabinet ने approval दी सभापती मौदे 9 मार्च 2010 को राज्य सभा में पास किया गया 186 एक लेकर मैं सबसे पहले तो बलकि ये देखना चाहती हूँ कि वो एक महानुभाव कौन था जिसने महिला रेजर्वेशन बिल के खिलाफ वोट किया इसके साथ सभापती मौदे मैं कहना चाहती हूँ कि लोग सब हमें ये report किया आप समप किजिए प्लीज सभापती मौदे सिरफ मेरे को 2 मिनट वोट चाहिए communicate किया गया लेकिन उसके उपर उसको consider नहीं किया गया इस बाद का जवाब कॉंग्रेस पार्टी को देना पड़ेगा सभापती मौदे लास्ट में लास्ट में कहना चाहती हूँ कि देखिए महिलाएं जो है लास्ट में बस एक इपास कहना चाहती हूँ कि जो ये बिल लाया गया है इसमें हर दल से उपर उठके सभी मैलाओं को जो है बढ़ चल का हिस्सा लेना चाहिए बहुत अच्छे एक छोड़ी सी कवीता दो लाइनों में खतम करना चाहती हूँ जिसको अमिताब चंजी ने गाया है तुझी से लिपती बेड़ियां समझना इनको वस्तर तू बेड़ियां पिखाल कर बना ले इनको शस्तर तू तुझी से लिए खताश है तुझी सी अमिताब चंजी ने गाया है झाल झाल